जिस जगह पर भगवान परशुराम और गनेश जी के बीच युद्ध हुआ था वहाँ अब भी प्राचीन गनेश प्रतिमा मुझूद है दंतेबाडा की इस इलाके को फरसपाल नाम से जाना जाता है बस्तर के दंतेबाडा में हजारो साल पुरानी गनेश जी की दो मुझूद्या है फरसपाल में समुद्री सतह से 3000 फीट ऊजे पहाड की चोटी ढोलगाल शिखर पर विश्व की अनोखी गनेश प्रतिमा विराजमान है इस गनेश मूर्थी के एक हाथ में फरसा और एक हाथ में तूटा हुआ दान्थ है यह विश्व की एक मात्र मूर्थी है किवदंती है कि यहाँ पर भगवान परशुराम और गनेश जी के बीच युद्ध हुआ था जिसमें गणिश जी का एक दांट तूट गया था तभी से इस जगहां का नाम फरसपाल पड़ा इस मूर्ती के पेट पर शेशनाग और जनेव के स्थान पर एक जन्दीर बनी हुई है इस मूर्ती तक पहुँचना बेहद मुश्किल है खड़ी पहाडी पर चार घंटे की चड़ाई चड़कर ही यहां पहुचा जा सकता है सबसे बड़ा आश्चर तो यह है कि साड़े पीन फीट की इतनी बजनी मूर्ती को यहां तक पहुचाया कैसे गया होगा दूसरी मूर्ती जिले के बारसुर में मौजूद है इसे विश्व की दूसरी सबसे बड़ी गणेश प्रतिमा माना जाता है दंड कारणने के इस शेत्र में प्रभू श्री राम ने बनवास का लंबा समय गुजारा है इसी कारण यहां पर इस्थित एक जलप्रपात का चित्रकोट नाम पड़ा चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकदंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से उटमीती तक दखन नीउज आपके हत्त आप देख रहे हैं दखन नीउज झाल करो झाल पहे हैं नीङज देखन